नमस्कार साथियों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Rintose iv fluid को पशुओं में कहाँ यूज़ करते हैं, किन स्थितियों में इसे यूज़ करना चाहिए, कहाँ इसे यूज़ नहीं करना चाहिए, किस पशु में इसकी कितनी मात्रा देते हैं, ये सारी बातें जानेंगे इस वीडियो में। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, Rintose क्या है? Rintose एक मल्टी इलेक्ट्रोलाइट और डेक्सट्रोज का आईवी इन्फ्यूज़न है, जिसमें डेक्सट्रोज के साथ sodium chloride, potassium chloride, calcium chloride और सोडियम लैक्टेट होता है। इसमें डेक्सट्रोज बहुत अच्छी मात्रा में होता है। 500 ml की Rintose की बोतल में 100 ग्राम डेक्सट्रोज होता है, जो कि एक बहुत अच्छी मात्रा है। इसके यूज़ की बात करें तो डिहाइड्रेशन में इसका यूज़ किया जाता है। अगर डिहाइड्रेशन की कोई भी कंडीशन हो, चाहे कोई भी बीमारी की वजह से डिहाइड्रेशन हो, तो वहाँ Rintose को यूज़ किया जाता है। डायरिया में, डिसेंट्री में भी इसको यूज़ किया जाता है। डायरिया और डिसेंट्री में बहुत ज़्यादा फ्लूइड लॉस होता है तो वहाँ भी इसका यूज़ किया जाता है, तो बहुत शानदार रिजल्ट मिलता है। हाइपोग्लाइसीमिया में Rintose का यूज़ किया जाता है, वहाँ भी इसका बहुत शानदार रिजल्ट मिलता है, क्योंकि इसमें डेक्सट्रोज की बहुत अच्छी मात्रा होती है। इसके अलावा इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस के डिस्टर्ब होने पर भी इसको यूज़ में किया जाता है। मस्कुलर वीकनेस के केस में भी इसको यूज़ में लिया जाता है। सेप्टिसीमिया यानी गंभीर इन्फेक्शन की स्थिति हो तो वहाँ भी इसको यूज़ किया जाता है। इसको सिस्टमिक एसिडोसिस में यूज़ किया जाता है। कीटोसिस में, मिल्क फीवर में भी इसका यूज़ होता है। इसके अलावा पशु में कमज़ोरी, चाहे वो किसी भी वजह से कमज़ोरी हो, वीकनेस हो, वहाँ इसका यूज़ किया जाता है। पशु अगर लंबे समय से बीमार है तो वहाँ इसका यूज़ करने से बहुत शानदार रिजल्ट मिलता है। कई बार पशु चारा तो खाता है पर वो बांटा या दाना नहीं खाता है, या पशु की पीएच बढ़ गई हो तो वहाँ भी इसको यूज़ में किया जाता है। पशुओं में जहाँ हम R L, D N S, D five को यूज़ लेते हैं, वहाँ अगर हमें अच्छा रिजल्ट लेना हो तो Rintose को यूज़ किया जाता है। Rintose को हमेशा आईवी रूट से ही यूज़ करना है, ये इंट्रामस्कुलर या सबकट रूट से नहीं लगता है। कई भाई इसको सबकट लगा देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है, क्योंकि फिर ये एब्जॉर्ब नहीं होगा और एब्जॉर्ब नहीं होगा तो वहाँ इकट्ठा होकर ये गांठ बना देगा, जिसमें बाद में कई बार मवाद भी भर जाती है और पशु के लिए समस्या हो जाती है। इसीलिए हमें हमेशा इसे आईवी रूट से ही यूज़ करना है। इसे यूज़ करते समय एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि ये हमेशा पशु के बॉडी टेम्परेचर पर यूज़ किया जाता है। तो अगर सर्दियों के मौसम में इसे यूज़ करना है तो नॉर्मली बॉडी टेम्परेचर पर हमें गर्म करके यूज़ करना है। इसकी डोज की बात करें तो बड़े पशुओं में इसको 500 ml से लेकर 2 लीटर तक बीमारी की कंडीशन और पशु के वज़न के हिसाब से इंट्रावीनस यूज़ किया जाता है। वहीं छोटे जानवरों में इसे 100 ml से 200 ml तक इंट्रावेनस यूज लिया जाता है। इसको हम लगातार तीन से चार दिन तक यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि पशुओं में इसे किस बॉडी टेम्परेचर पर हमें देना चाहिए। तो दोस्तों, अगर पशु का टेम्परेचर लो हो तो वहाँ इसे यूज़ कर सकते हैं, अगर नॉर्मल टेम्परेचर है तो वहाँ यूज़ कर सकते हैं, अगर टेम्परेचर नॉर्मल बढ़ा हुआ है तो वहाँ यूज़ कर सकते हैं, अगर टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ा हुआ है, हाई है टेम्परेचर, तो वहाँ इसे यूज़ नहीं करना है। इसके हम प्रेगनेंसी में यूज़ की बात करें तो इसे प्रेगनेंसी में ज़रूरत होने पर यूज़ किया जा सकता है। ये प्रेगनेंसी में बिल्कुल सेफ़ है। आईवी रूट से लगने वाले इंजेक्शन जो हम D N S, D five या आर एल में यूज़ लेते हैं, उन सभी इंजेक्शनों को हम इसके साथ भी यूज़ में ले सकते हैं। इसकी सांद्रता थोड़ी ज़्यादा होती है तो इससे थोड़ा स्लो स्पीड से लगाना चाहिए और इसमें इंजेक्शन भी जो हम मिला रहे हैं वो ज़्यादा एक साथ नहीं मिलाना है। अगर हमें दो या तीन इंजेक्शन यूज़ में लेने हैं तो वहाँ हमें अलग-अलग ड्रिप में मिलाकर यूज़ में लेने हैं, सारे इंजेक्शन एक ड्रिप में नहीं डालने हैं, क्योंकि इसकी सांद्रता पहले भी ज़्यादा है और फिर इंजेक्शन ज़्यादा मिलाएंगे तो और ज़्यादा हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थी Rintose के बारे में जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी? कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।